The next exercise 4 Write the place value of the color digit यह हमने पहले भी देखा था कि आपको color digit दिया जाता है उसकी place value आपको लिखना होता है यहाँ पर 5 color digit है तो हमको देखना है यहाँ पर 5 की place value क्या है तो हमको ऐसा account करना होंगा 1, 10, 100, 1000, 10, 1000, 1 lakh 1 lakh means यहाँ पर 5 lakh हो जाएंगा है ना 5 lakh 5 lakh में कितने 0 होते है 5 0 होते है तो हम यहाँ पर 5 lakh लिख लेंगे next यहाँ पर 9 color digit है यहाँ पर 9 की place value क्या है यह देखेंगे 1, 10, 100, 1000, 10,000 10,000 means 10,000 को 9 times प्लस करें तो 90,000 आता है 90,000 1000 एंसर होंगा यहाँ पर 8 color digit है so 1, 10 10 बोले तो 10 होता है 10, 10 को 8 time 8 बार प्लस करना होंगा तो answer is 80 यहाँ पर 9 1, 10, 100, 1000 10,000, 1,000, 10,000 यह 10,000 के place value है इसकी और face value है 9 10, 100,000 को अगर आप 9 time प्लस करोंगे तो answer होंगा 90,000 90 लिख देना है लग के 5, 0 लगा देना है then 5 is color digit 1, 10, 100, 1000 5000 प्लस के value है face value is 5 so 5000 होंगा same यह आपको करना है यह घर पर आपके notebook में या book में ही आपको करना है next question write the numbers in short form separate the periods using a comma अभी यहाँ पर आपको expanded form दिया है means आपको बड़ा करके बता आया है आपको short form लिखना है और comma लगाना है comma लगाकर separate करना है उसको so यह है 3,00,000 3,00,000 का 3 comma क्योंकि लग का period अलग होता है so हम 3,00,000 को अलग लिख देते है comma यह 1000 है 10,000 1,2,3 1000 में 3,0 होते है इसलिए 1000 और यह 10 और यह भी 1000 है means यह 10,000 और 3000 कितना होगा 13,000 so 13 लिख लेंगे comma 400 का 4 70 का 7 और 9 का 9 okay the next 6,00,000 6,00,000 का 6 comma 50,000 plus 5000 का addition करना होंगा तो 55,000 होंगा 900 का only 9 30 का only 3 first digit ले 9 और 2 का 2 okay next 7,00,000 तो 7 लिख लेना है comma 60,000 plus 6000 60 में 6 को add करो 66 होता है 1000 700 का 7 1 तेन है यहापर तो 1 और 8 नेक्स्ट नेक्स्ट 50,00,000 50,00,000 लिखें 50,00,000 plus 4,00,000 means 50 plus 4 कितना होता है 54 54,00,000 50,000 plus 7,000 कितना होता है 57,00 यहाँ पर 100 नहीं दिया है तो यहाँ पर उसके जगा पर हम प्लेस पर 0 लिख लेते है 10 दिया है 7 T है तो 7 लिख लेंगे और 9 ओके सेम इसी तरह से यहाँ आपको solve करना है next question write the expanded form of the following numbers यहाँ पर आपको expanded form दिया हुआ था numbers लिखना थे अभी यहाँ पर आपको numbers दिये हुए है expanded form लिखना है means इस तरह से तो यहाँ दिया है ऐसा count करना होगा 1, 10, 100 1000, 10,000, 10000 यहाँ क्या हो गए? 6,000 6 लिख लेना है 100,000 में कितने 0 होते है? 5 तो 1, 2, 3, 4, 5 हमें पता है यह once का period है तो हम 3 डिजिट तक कोई कॉमा नहीं लगाते है जब 1000 का period शुरू होता है तो वहाँ एक कॉमा लग जाता है पहले फिर यह 1000, 10,000 हो जाने के बाद लैक का starting में भी कॉमा लग जाते है, ओके? प्लस 80,000 है तो यहाँ पर लिख लेना होगा 80,000 1000 में 3, 0 लगते 80 है, तो 80 प्लस 200 क्योंकि 100 की प्लेस पर है 2 तो 3, 10 की प्लेस पर है तो 30 प्लस 1 की प्लेस पर 4 है तो 4 सेम इसी तरह 9,00,000 प्लस 49,000 है, तो हम पहले 40,000 लिख लेंगे देन 9,000 लिखेंगे प्लस 100 क्यों क्योंकि 100 की प्लेस पर है 10,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 फिफ्टी तेंस में फिफ्टी और वन्स कुछ भी नहीं तो जीरो इसी तरह से आपको यह पूरा यह आपको करना है इसी है बहुत इस तरह से हमारी एक्जरसाइस फोर कम्प्लिट होती है